हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Manikant Manik में। आज के इस video k madhym se रंगीन पेपर से कुछ इस प्रकार का कौवा बनाना सीखेंगे, जिसको आप देख रहे हैं कितना ये खूबसूरत लग रहा है। इसको जब हम कुछ इस प्रकार से प्ले कर रहे हैं तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है देखने में। इसका मुंह खुल रहा है, बंद हो रहा है, खुल रहा है, बंद हो रहा है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। इसको बनाना भी काफ़ी सिंपल है, तो video को देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। इस क्राफ्ट को बनाने के लिए हम ब्लैक कलर का पेपर रखे हुए हैं। चूँकि कौवे का कलर ब्लैक कलर होता है, तो इसमें क्या करते हैं, इसका साइज जो अभी है ए फोर साइज है, इसमें बड़ा से बड़ा हम स्क्वायर से पेपर को कट कर लेते हैं। तो ये आप देख रहे हैं, इसको हम कट कर चुके हैं। ये हमारा स्क्वायर से पेपर है। इसको अब हम इस साइड से भी हम क्या करते हैं, हाफ फोल्ड कर देते हैं। तो ये हमारा कुछ इस प्रकार से दिख रहा है अभी। अब हम सबसे पहले क्या करते हैं, इस पेपर को यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे। ये सेंटर पे इस पॉइंट पे लाएंगे इस पेज को ऐसे करके, और उसके बाद हम यहाँ से फोल्ड कर देंगे। सेम हम इधर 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 भी कर देते हैं। एक बार और हम बता देते हैं, यहाँ से ऐसे करके फोल्ड करना है, सेंटर पे इस पॉइंट को लाना है और यहाँ से ऐसे करके फोल्ड कर देना है। इसी प्रकार इसको और इसको फोल्ड कर लेते हैं। आप देख रहे हैं इसको हम फोल्ड कर चुके हैं। अब इस पेपर को ऐसे करके पलट देंगे। पलटने के बाद जैसे हम फोल्ड उधर से किए थे, सेम इधर से भी हमको फोल्ड करना है। तो वो कैसे करना है, अब इस पॉइंट को अब यहाँ पे लाना है। तो इसको इस प्रकार से ऐसे करके फोल्ड करेंगे और सेम इसी टाइप का फोल्ड हम इधर से इधर से इधर से भी कर लेते हैं। एक बार और हम बता देते हैं, यहाँ से ऐसे करके इस पॉइंट को यहाँ पे लाना है, यहाँ पे ऐसे करके पुश कर देना है, ये फोल्ड बन जाएगा। इधर से भी और इधर से भी फोल्ड कर लेते हैं। ये देख रहे हैं कि इसको हम फोल्ड कर चुके हैं। अब हम इसको ऐसे करके पलटेंगे। पलटने के बाद इसको ऐसे कर देना है। तो ये आप देख रहे हैं ऐसे हो गया है। इसके बाद ये वाले पार्ट को हम इस प्रकार से ऐसे फोल्ड करेंगे, है ना। और इसके बाद हम क्या करते हैं, ये वाले फोल्ड को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। इस प्रकार से फोल्ड करना है, जैसे अभी हम कर रहे हैं। ऐसे हो गया, फिर ऐसे हो गया, फिर यहाँ से आ, ऐसे करके फोल्ड कर देना है कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे क्या हो गया कि एक दो तीन हो गया और इधर से एक ये ऐसे हो गया। अब ये जो शुरू में हम ये क्या किए थे, इस पेपर को हम ऊपर किए हुए थे, तो फिर से हम इस पेपर को ऊपर कर लेंगे और लगभग ये आपका कौवे के शेप में ये क्राफ्ट बन चुका है, है ना। ये आप देख रहे होंगे, जब हम इसको ऐसे ऐसे कर रहे हैं तो ये इसका फेस बन गया है। अब हमको इसमें क्या करना है, इसका आइज बनाना है। तो आइज हम सिंपल वे में बना देते हैं। इसके लिए हम कोई वाइट कलर का पेपर ले लेंगे। इसको दो राउंड सर्कल काट के यहाँ पे चिपका देते हैं। तो ये आप देख रहे हैं, हम दो राउंड सर्कल हम काट चुके हैं वाइट कलर पेपर का। इसके बाद हम दोनों साइड से इस प्रकार से चिपका देंगे ताकि इसका आइज बन जाए। देख रहे हैं कि आइज के जैसा ये बन गया है। अब इसमें क्या करेंगे, ब्लैक कलर से भी आप इसमें आ, बीच का पार्ट आप कलर कर सकते हैं।
नहीं तो आप पेपर को भी चिपका सकते हैं। तो हम यहाँ पे एक छोटा सा फिर से हम राउंड कलर का पेपर को ही कट करके चिपका देते हैं आईज में। तो हम इसे छोटा छोटा साइज का हम फिर से क्या किए हैं, ब्लैक कलर का पेपर को कट किए हैं और उसके बाद इसके बीचों बीच हम चिपका देते हैं। जब आप इस प्रकार से चिपकाएंगे तो ये आइज काफ़ी खूबसूरत लगेगा देखने में, है ना। इसके बाद भी क्या कर सकते हैं कि एक छोटा छोटा वाइट पेपर को बस पॉइंट शेप में क्या करेंगे, काट करके यहाँ पे चिपका देंगे तो और भी ज़्यादा ये हाईलाइट लगेगा। तो उसको भी हम कट करके चिपका ही देते हैं। चलिए इसको हम चिपका दिए हैं। ये आप देख रहे हैं कितना ये खूबसूरत लग रहा है। अब हम इस, इसको हम इस प्रकार से ऐसे पकड़ेंगे दोनों साइड से और इसको इस प्रकार से जब हम करेंगे तो ये देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है। कौवे का फेस ऐसा लग रहा है कि मुंह खोल रहा है, बंद कर रहा है, खोल रहा है, बंद कर रहा है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है देखने में। तो हमें उम्मीद है कि आप इस पूरे वीडियो को देख करके बहुत कुछ सीखे होंगे और बनाने का भी प्रयास करेंगे। और ये प्रयास आपको कैसा लगा ये ज़रूर आप कमेंट करके बताएंगे। फिर मिलेंगे ऐसे ही कुछ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।